पहला चैप्टर पहली ग्लास में मैं आपको अच्छे से एक्स्प्लेयन कर गवा कि नंबर सिस्टम क्या है और नंबर किस तरीके से डिवाइड किया है तो पहले समझते कि नंबर है क्या कि तुझे नंबर है नंबर जितनी भी चीज़े हम मेजर करते हैं हम प Wagner करने लीव मेजर करते हैं तो यह कहीं भी अगर आपने मैजर्कमेन करनी है तो आपन implies करते हूद लेबलिंग करनी है आप एक इस रोगे चरemia कर करो को तो यह कही सब क्या है वो नमबर में आपको पढ़ने वाले हैं सिर्फ री अमर बड़ना अप्ड़ा सा इस चैकार कर दो तो नमबर होते हैं तो नमबर आपके दो करी में डिवाई होते हैं। उसको हमने बोह दिया पहले एक है रिया लंबर हो ऊंग नमजी हो ड्यानमबर से आपको समय आ रहा है जो रियल्टी में coher एकस्ट करते हैं और और यह नमछे नमए के सब्सक्रफाते चीए वह उन नमछे ग़ूए रिए डूसरे नंबर आते हैं हमारे इमेगणल अ आ Dreams कि इनफी मगर्स क्या होते हैं जो एक्ट्चल में होतने ही यानि हम उनको लिखने का तरीक हीनम होता है यानि जो रूट Export की वे जुने थो जो घख़ह कॉंप्लेक्स नंबर इसकों बोलते यह 11 ंग का है इसलिए यह क्यूंकि हमें नंबर के अंदर भी हमें सिर्यल नंबर की बात करते हैं बहुत होकि हो मैली पढ़ेंगे हैं एक है विद डेसिमल और एक है विदाउट डेसिमल जो तीन तरीके से आप अलग कर सकते हो एक वह जो टर्मिनेट कर गया है यानि मैं आप पुल लिग देता हूं अगर मैंने 3 by 2 लिया और इसको मैंने सॉल्व किया तो क्या आएगा 1.5 टर्मिनेट कर गया एक नमबर ऐसा है जो की क्या है जो की 1 by 3 लिखा मैंने पर इसको सॉल्व करवा आएगा आएगा आसर 0.333 और यह टर्मिनेट नहीं करेगा जैसा कि यह नमबर है यानि रिपीट हो रहा है तो ऐसे नमबर जो की रिपीट होते हैं एक वह कैटेगरी हो गई इसनी कैटेगरी हो गई जिसमें नमबर ना तो टर्मि इसके चार जिरो पांच जिरो पर इस करीके से नमबर क्या होगा आगे बढ़ता रहेगा यानि कभी भी ना टर्मिनेट गाएगा ना रिपीट करेगा तो इसी चो नमबर हमारे विद डेसिमल वाले वो तीन के डिगरी में होगे पहली वाले को होते हैं नौन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग और तीसरी के डिगरी जो हो गई हमारी वो हो गई नौन नौन टर्मिनेटिंग नौन रिपीटिंग सब्याएं याली हमारे जितने भी रियर नंबर हैं जिनको हम नंबर लाइन पर रिप्रसंट करते हैं हम 67898 तक हमने सारे नंबर पढ़े हुए में 678 में हमने पढ़ा हुए है जितने भी रियर नंबर होते हैं वो नंबर लाइन पर रिप्रसंट हो जाते हैं एक वो जो टर्मिनेट नहीं होते हैं बट रिपीट करते हैं अपने आपको कि अभी जरूरी नहीं कि दो डेस्मल के बाद ही रिपीट कर रहा है यह ऐसा हो सब्सक्ता है कि नंबर इस तरीके का भी सब्सक्राइब और इस तरीके से रिपीट करें यानि हमें क्या है चाहिए हमें बस रिपीट करता हूँ नंबर चाहिए यानि रिपीट करना चाहिए ऐसे जिदने की नंबर है वो आपके चाहँगे इस काटेगरी में हैं और तीसरी काटेगरी आपके आती है ना तो टर्मिनेट करें ना र रिपीट करेगा ऐसे नमबर आप और भी लिए सकते हो यह अपर भी आप जो है इन जितने भी नमबर है आपके इन सब नमबर में थोड़ी कटेग्रीज आगे डिवाइड किया है इन सारे नमबर को यहां से लेकि यहां तक इन सब नमबर को हम बोलते हैं इन टीजर्स क्या होते हैं इनको बोलते हैं हम इन टीजर्स नमबर इन सब को क्या होते हैं इन टीजर्स नमबर अब इन टीजर्स नमबर के अंदर हमारे पास यह नमबर होते हैं एंटीजर और यह जो नमबर होते हैं इनकों बहुते हैं नेगिटिव एंटीजर और यह 0 गजयास को बहुत है हम 0 इंदर छiएंध माइनस सफ़मेलि से लेकर प्ल coupon कि नंबर जितने हैं वो नंबर के अंदर भी हमारे पास क्यों की गुले सबसक्राइब हिण भीजी स्वाओं सब्सक्राव कि कि इन्हीं को आप बोड़ सकते हो और क्याली कर दो अगरौ है विस्ट के दीरो को भी इंश्डविड कर रहूं तो तो यह जो number बनेंगे इनको हम बोलते हैं whole number इनको क्या बोलते हैं whole numbers जैनि जीरो को भी एकर हमने include कर गया तो आपके क्या बजाएंगे वह आपके हो जाएंगे whole numbers दुबारा समस्थते हैं का हमारे real number दो काडिकर में डिवाइड होते हैं एक है with decimal एक है without decimal ठीक है अच्छा उसके बार में decimal में तीन तरीकी से बनते हैं एक है terminating एक है non-terminating but repeating एक है non-terminating non repeating उसको non repeating की जाएं non recurring भी बहुतते हैं non recurring यहीं बार-बार repeat बार-बार repeat जो है now ऐसे non recurring में तो क्या होता है यहां पर यहां पर देखो यह जो काडिगरी आपके होती है यह बन इन दो काडिगरी को हमने इसको बोला rational number rational number बोला अब रैस्ट नमबर क्या होते हैं the number which can be represent in the form of PYQ those numbers those numbers which can be represent in the form of P by Q where P and Q are integer and Q not equal to 0 जहां रठना यानि rational number जो है आपके जो रैस्ट नमबर है वो P by Q की form में represent कर सकते हो बट पी और Q दोनों क्या होंगे इंटीजर होंगे और Q not equal to 0 यानि आप ऐसा नहीं कह सकते कि 2 by 0 आपके 2 और 0 जीरो दोनों इंटीजर है बट जीरो जो है क्यों की वैल्यू कभी भी जीरो नहीं होगी तो यह जो पी बाइक्यू की फो में represent ही नहीं हो सकते हैं इर्ष्णल नंबर्स और अगर हम ऐसे नंबर्स को जो पी बाइक्यू की form में लिख सकते हैं अगर जब उनको रैशनल बोलते हैं तो क्या मैं जीरो को दी रैशनल बोल सकता हूं अब बिल्कुल बोल सकते हूं अगर जीरो अपान वान कोई भी यह अंडरस्टूड है कोई भी नंबर लिखा हुआ है जो एक्स वाइज़ कुछ भी लिखा है उसके नीचे यह दिनोबटर में क् बन बाना जकता है अब जीरो को देखो आप उपर वाला धी इंटीजर नीचे वाला दीजर नीचे वादा जो है क्यों नॉगए टि जीरो बिल्कुल दीग है यह क्या होगा यह रैशनल होगा अब दिमाग में आ रहा होगा कि यह तो इंटीज जो हैं जितने भी आपकों उ तो त्री फोर मानिस वन मानिस तू मानिस इनको भी पीओ की फर्म में लिख सकते हों इसलिए जितने भी इंटिसर्स हैं वह सब की सब आपके रेस्ट नंपर के अंदर आते हैं एक चीज और समिझ लेना दभारा बोलाँ दभारा समय लो कहने का मतलब ही यह हुगा कि अगर इंटिजर रसन नमबर यह दो कटेगरी रसन नमबर है यह वाले के रसन समय तो नमबर जो होते हैं रियल नंबर्स जो हो गए वो आपके सिर्फ दो केडिग्री में डिवाइड हुए वो क्या है एक तो रैशनल मैं थोड़ा सा नीचे लिख के तांस को एक हो गया रैशनल नंबर अब दूसरा हो गया इर्रैशनल नंबर्स जिन पर हमने यहां पर समझा पूरा नंबर सिस्टम के कि हम ने नंबर्स को किस तरीके से कडिग्राइज किया है तो हम यहां पर डिरेक्ष यह ना डिख शक्ते हैं डिख सकते सब्सक्राइब तो रियाल नंबर किसे में दूसरा यह दो नंबर में ही अपना पूरा नंबर सिस्टम आ गया है तो आप इस चैप्टर में आप यह बढ़ोगे कि कोई नंबर रैशनल है नहीं है कोई इसके बीच बालो कोई इसके बीच बीच निकार वट से पहले मैं थोड़ा सा और कलियर करें आपको नंबर आपके दमाग में आए 4 आप पूछे कि वह ऐसे इराशनल है या वह मीजिदर है या वह अ हम नंबर है तो आप देखो कि यह नंबर फिर्स्ट नाच्ट नंबर यह क्या है धिए यह नच्ट नंबर यह वन टू इंप्नि इन इन रिपनिटी कहना नंबर फिरेशनलनिख नेच्रलल नंबर नबर दूसरा आप देखो कि यहां से 0 से लेकर इंफिनिटी तक क्या है whole number है तो आप 4 क्या है whole number के अंदर भी आता है अच्छा आप 4 जो है infinity के, minus infinity से लेकर plus infinity के बीच भी आता है मतलब integer के अंदर भी आ रहा है तो आप 4 को क्या हो सकते हो आप 4 को इंटीजर भी हो सकते हो और इस 4 को आप 4 by 1 भी ले सकते हो तो यानि आप इसको rational नंबर भी हो सकते हो आप समझो मैं क्या समझाना चाहाँ कि ऐसा नहीं है कि natural नंबर आपके 1 से इंटीजर नंबर होंगे तभी आप लोगे इनको natural नंबर है ठीक है हम individual कहने का मतलब है कि एक ग्रूप बना दिया हमने इसके अंदर जितने भी नंबर आते हैं आपके वो सारे natural नंबर है अब उसमें से किसी एक नंबर की बात कर रहे हो दो नंबर की बात कर रहे हो अलग है इसे ही यह पूरा गुर्प के आपका होल नंबर है यह पूरा गुर्प के आपका इंटीजर इस तरीके से इंको अलग है अब में एक नंबर और लेता हूं चलों कि वीडियो कॉंसर के आप लिख लेना जो कि मैं मिटा देता हूं इससे पहले आप लिख लिया करो अगर कुछ हिंट आपको लिख नहीं हो तो मालों मैंने लिखा माइनस फाइफ जो है नाच्रल नंबर के अंदर तो आई लिखा नाच्रल नंबर नहीं है जीरो जर्तो है और कुछ ओर वोसकता यह का जगरक्शनल नंबर नहां सब्सक्राइब हूं एक जर्ट उसकता है और तो दूसरा यह ब sensit KP के स्मसिंद में कस तरीके से क्शोन को언शे मेर्ढ कर पाद़ेया तो मैंने इसमें आपको बड़ा इजी वे में आपको संग्जाया कि टोटल नंबर है कितने और हमने उनको किस तरीकी से कटेग्राइज दिया है अगर आपको संग्जमें नहीं आया हो तो आप इस वीडियो को बार बार एक बार देखे दो बार देखे आपको बिल्गुल